वेलकम है आप सबका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो के अंदर जो SSC का आपको पता है कि कैलेंडर आ चुका है और चार महीने ही हैं लगभग SSC के CGL का एग्जाम होने में, और इस वीडियो के अंदर हम SSC के प्रीवियस ईयर जो CGL के हैं वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं English Grammar के। अब देखिए, अगर आप लोगों ने SSC CGL के अगर ये क्वेश्चंस डिस्कस किए तो ऑब्वियसली ये आपको हेल्प करेगी। अरे क्या हो रहा है इसको, हाँ भाई ठीक है ना, हाँ तो ये आपको हेल्प करेगी कि इसके अंदर CHSL के अंदर, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल, सीपीओ के अंदर और CGL के अंदर तो ऑब्वियसली ये हेल्प करने वाले हैं। देखिए ये उन बच्चों के लिए भी है जो बच्चे तैयारी कर चुके हैं और अब वो प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है आप लोगों के लिए कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें, क्योंकि बहुत हेल्प करता है आपको कॉन्सेप्ट समझने में, आपको वोकैब करने में एक प्रैक्टिस हो जाती है। तो इसके अंदर हम क्वेश्चन करने वाले हैं। पहले मैं आपको बताता हूँ ये पेपर कब आया था। ये आया था पांच अगस्त, अरे यार ये क्या हो रहा है, पांच अगस्त 2017 को, पांच अगस्त 2017 को फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है। ठीक है, आपको टाइम बता दिया आपको, अरे फर्स्ट यहाँ दो दो लिख दिया मैंने, फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है। अरे एक मिनट एक मिनट, स्टार्टिंग में पता नहीं क्या क्या एरर आ जाते हैं भैया इनके अंदर है, क्या क्या चल रहा है। ओके अब चल रहेगा ना, हाँ अब सही चलेगा, ओके सही चल रहा है। तो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है पांच अगस्त दस बजे जो हुआ था, आपको सब कुछ डिटेल बता दी। अब जाकर आप सर्च करेंगे तो आपको वहां पर ये मिल भी जाएगा। क्लियर। तो इसके अंदर हम 25 क्वेश्चन जो English Grammar के हैं वो डिस्कस करेंगे। 25 में से आपका ये है कि हर एक क्वेश्चन जो होता है वो दो नंबर का होता है और एक क्वेश्चन अगर गलत होता है तो आपका हाफ नंबर मतलब माइनस हो जाता है, नेगेटिव मार्किंग होती है। तो हम इन सब चीज़ों को विद डिटेल कि भाई वो चीज़ क्यों आई, किस लिए आनी थी, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। तो आपको करना क्या है कि जैसे ही वीडियो स्टार्ट हो या फिर जैसे मैं क्वेश्चन अगली स्लाइड पे क्वेश्चन ही इसलिए ला नहीं रहा हूं मैं, जैसे क्वेश्चन आए तो आपको वीडियो पॉज करनी है, एक बार अटेम्प्ट आपको खुद करना है, फिर मैं आपको लोगों को करवाऊंगा। क्लियर। तो ये आपके सामने फर्स्ट दो क्वेश्चन है, दोनों ही एरर से रिलेटेड हैं। तो आपको क्या करना है, वीडियो पॉज करिए और एक बार अटेम्प्ट आप करिए। चलिए उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने करने की कोशिश की होगी और नहीं करने की कोशिश की है, जो नए हैं तो कोई बात नहीं, मैं आप लोगों को ये क्वेश्चन करवा देता हूं। तो देखिए दोनों ही क्वेश्चन, अरे दोनों ही क्वेश्चन फर्स्ट और सेकंड दोनों के दोनों एरर से ही रिलेटेड है। अब पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है द टू मैन वर, देखिए कोई भी दिक्कत नहीं है, एरर छांटना है आपको। एरर का मतलब फर्स्ट पार्ट में एरर है, सेकंड पार्ट में एरर है, थर्ड पार्ट में एरर है या फोर्थ नो पार्ट है। ओके, जो फर्स्ट पार्ट है द टू मैन वर, बिल्कुल सही है, दो लिखे हुए हैं, सब चीजें बिल्कुल सही लिखी हुई हैं। क्वारलिंग मतलब झगड़ रहे हैं, विद एक दूसरे के साथ, one another, claiming the same watch as their own, no error. अच्छा दिक्कत देखिए, देखिए दो आदमी आपस में लड़ रहे हैं या फिर बहस कर रहे हैं, ये बात करने के लिए जो वॉच है वो उनकी खुद की है, तो इस चीज के लिए वो बहस कर रहे हैं। अब यहाँ पर एक दिक्कत क्या है, दिक्कत यह है कि जब दो लोग लड़ रहे होते हैं ना तो उनके लिए ईच अदर का यूज होता है।
ईच अदर का यूज होता है, और वन अनदर जो है वो दो से दो से ज्यादा लोग जब झगड़ रहे होते हैं ना, दो से ज्यादा जब लोग झगड़ रहे होते हैं तो उनके लिए वन अनदर आता है। तो ये एक एडजेक्टिव का रूल है, एडजेक्टिव से आया हुआ है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपकी यहाँ किस में एरर है, या सेकंड में अंदर एरर है। क्लियर, आपको डिटेल पता चल गई, डिटेल आपको कॉन्सेप्ट पता चल गया कि आना क्या था, दो के लिए हो तो ईच अदर, दो से ज़्यादा के लिए हो तो वन अनदर। दो कहाँ है, देखिए टू आप स्टार्टिंग में लिखा हुआ था, अगर यहाँ पर फाइव होते तो ऑब्वियसली वन अनदर आ जाता। क्लियर, सेकंड पे आते हैं हम जरा। सेकंड क्या कह रहा है, एवरीबडी नोज, हर कोई जानता है, बिल्कुल सही है, हर एक के लिए यहाँ पर वर्ब सिंगुलर लगी हुई है यहाँ पर, बिल्कुल नो नो प्रॉब्लम। आगे that Bhutan is the most peaceful, कि अब हर कोई जानता है कि भूटान, भूटान जो है वो सबसे ज़्यादा शांति प्रिय है, मोस्ट, देखिए सुपरलेटिव डिग्री लगा रखी है, आर्टिकल उसके लिए लगा रखे हैं, बिल्कुल सही चल रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब आगे चलते हैं, the most peaceful of all other countries of the world. देखिए दिक्कत कहाँ आ गई, देखिए जब आप कंपैरेटिव लगाते हो तब अदर लगा सकते हो, अदर, एनी अदर, वो चीज़ें वहां पर आती हैं। लेकिन जब आपने कम सुपरलेटिव डिग्री ही यूज कर दी, जब सुपरलेटिव डिग्री ही आ गई तो वहां पर आप कंपैरिजन किसके साथ कर रहे हो, तो यहाँ पर कंपैरिजन नहीं होना था। क्लियर, यहाँ पर आना था of all countries of the world, तो यहाँ पर आपके सामने थर्ड के अंदर एरर है। क्लियर, पता चला ना आपको इसमें कॉन्सेप्ट क्या था कि आप जब कंपैरिजन कर रहे हो कंपैरेटिव, तब वहां पर अदर, एनी अदर, वो चीजें, देखिए वो वाला कॉन्सेप्ट जो एडजेक्टिव का वो मैं करवा रहा हूँ अपनी वीडियोस के अंदर ही, मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है ग्रामर, English Grammar करके, आप जाकर वहाँ पे देखेंगे तो प्रोनाउन के मैंने कॉन्सेप्ट करवा दिए, आपको बहुत सारे हेल्प मिलने वाली है वहाँ से, डिटेल से मैंने वो चीज़ें कराई हैं। और अब आगे चल के एडजेक्टिव भी मैं करवा रहा हूँ, तो आपको वहाँ पर इसको और अच्छे डिटेल से बताऊंगा। अभी इतना समझ लो कि यहाँ पर कोई भी कंपेरिजन हो नहीं रहा, तो कंपेरिजन हो नहीं रहा तो वहाँ पर अदर नहीं आएगा। क्लियर, यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पर आप सबसे अपने सुपरलेटिव ही यूज कर लिया ना, तो सुपरलेटिव में काहे का कंपैरिजन, समझ में आया। आगे अब आप क्या क्या काम करेंगे, वीडियो वीडियो पॉज करिए और ये दो क्वेश्चन खुद करने की कोशिश करिए। चलिए, दोनों ही एक तरीके से देखा जाए तो दोनों के दोनों ही जो क्वेश्चन है वो ग्रामर से ही रिलेटेड है, दोनों के दोनों ग्रामर से रिलेटेड है। फिल इन द ब्लैंक्स हो भले ही, लेकिन ये ग्रामर से रिलेटेड है। कैसे, देखिए द हायर यू क्लाइंब, देखिए जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं ना अपने सरफेस से, वातावरण के ऊपर जाते हैं, तो ऊपर जाते हैं तो हमें पता है कि हमारे जो ऊपर जाने पर ऑक्सीजन की कमी आ जाती है, तो ऑक्सीजन की कमी आती है तो ऑब्वियसली वहां पर सांस लेने में एक दिक्कत होती है, हम सांस नहीं ले पाते, डिफिकल्ट होता है। तो ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, कोई ऐसा नहीं है कि वो भारत में हो रहा हो अमेरिका में वो चीज़ नहीं होगी, ये तो हर जगह है। जैसे ही आप सरफेस से ऊपर उठेंगे तो आप जैसे ही ऊपर उठेंगे, क्योंकि ऊपर जो है वो ऑक्सीजन की कमी होने के कारण वहां पर आपको क्या होता है कि सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। तो एक चीज़ देखिए, ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, और यूनिवर्सल ट्रूथ में आपको पता है कि प्रेजेंट Present simple, present simple sentence का यूज किया जाता है। क्लियर, यहाँ पर प्रेजेंट सिंपल सेंटेंस का यूज किया जाता है। तो देखिए the higher you climb, the higher you climb the more difficult it, जितना आप ऊपर जाएंगे इसलिए और ज्यादा ही डिफिकल्ट होता चलेगा। It dash to breathe, क्या होगा, बिकम, भैया इट जो है वो सिंगुलर है, बिकम क्यों आएगा, तो ये कटा। आगे हैज बिकम, मैंने कहा प्रेजेंट सिंपल लगाना है यार, प्रेजेंट परफेक्ट का आएगा, प्रेजेंट Continuous का आएगा, ये चीख चीख के तो बोल रहा है बिकम्स आएगा, it becomes to breathe. Clear, difficult it becomes to breathe, मतलब मुश्किल हो जाता है सांस लेना। क्लियर हुआ यहाँ पे। अगले सेंटेंस पे चलते हैं। नेहा हैज बीन क्राइंग, देखिए बड़ा ही बच्चों वाला, मतलब इतना इजी ये दे सकते हैं, मैंने सोचा नहीं था। यहाँ पर तो बच्चा फर्द नहीं से सीन्स लगाएगा, ये तो पता नहीं हम कौन सी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। प्रेजेंट Perfect Continuous के साथ सीन्स या फोर लगते हैं, तो यहाँ पर सीन्स तो वैसे लेगा क्योंकि यहाँ पर टाइमिंग का दिया हुआ है, तो सीन्स आ जाएगा। बड़ा ही इजी, बचकाना बच्चों वाली चीजें हैं यहाँ पर। क्लियर हुआ चार क्वेश्चन। आइए जरा वीडियो पॉज करिए। क्लियर है? आप उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने वीडियो पॉज की होगी और बहुत आसान है, लेकिन आप चीटिंग नहीं कर रहे होंगे, इतना वादा करना। ऑपुलेंट, ऑपुलेंट का मतलब होता है अमीर, बहुत ही ज्यादा। तो अब जरा देखो इन दोनों में करना क्या है, इन दोनों क्वेश्चन में आपको सिनोनिम्स ढूंढने हैं या फिर कहें कि उनके पर्यायवाची ढूंढने हैं आपको, पर्यायवाची कहते होंगे शायद उनको। अब यहाँ पर देखिए ऑपुलेंट का मतलब होता है अमीर, तो फेक, तो फेक तो आपको इसकी हिंदी तो पता होगी। देखिए ग्लूमी में ये वाई यहाँ आना था, मेरे से बाय मिस्टेक यहाँ हो गया, ठीक है। ग्लूमी का मतलब होता है उदास, ग्लूमी का मतलब होता है उदास। ये CGL 2017, CGL 2017 फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है 5 अगस्त को। तो कमाल की बात है। देखिए ओपुलेंट, रिच, चीख चीख के बोल रहा है मैं आ रहा हूँ, सेल्फिश तो हो ही नहीं सकता। कहाँ से आपको पता चलेगा कि अमीर होता है ओपुलेंट का मतलब, तो रिच आएगा। अगला देखिए मोरोज, मार, मारोज, इसका मतलब होता है उदास, इसका मतलब होता है उदास। तो यहाँ पे फ्लैटर, चापलूसी करना, ग्लूमी, ये देखिए फिर से ऊपर उदास, तो ये रहा। दिक्कत ही नहीं है यार, इतना इजी क्वेश्चन आए हुए हैं यहाँ पर। तो ये आप लोगों की हेल्प भी करेगा ऑब्वियसली, आपको एक स्टैंडर्ड पता चल जाएगा कि कैसे आ रहे हैं। देखिए ऐसा नहीं है कि सारों में इजी है, कुछ में है थोड़ा बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन आप जब आप वोकेबलरी देखेंगे तो थोड़ी बहुत आपको देखेंगे, ज़्यादा इतना हाई लेवल पे नहीं है, ठीक है। बहुत होता है ना एक ईजी मॉडरेट, मॉडरेट पे भी नहीं है, थोड़ा सा ईजी और मॉडरेट के बीच में जरूर चल रहा है यहाँ पर। अगले पे चलते हैं। अब आपको यहाँ पर करना क्या है, इनके अपोजिट मीनिंग ढूंढने हैं इनके। चलिए वीडियो पॉज करिए। हाँ, जो पहला वर्ड है यहाँ पे अर्क, अर्क का मतलब होता है चिढ़ाना, किसी को तंग करना, ठीक है, चिढ़ाना, किसी को तंग करना। तो देखिए यहाँ पर अट्रैक्ट, किसी को प्रभावित तो करोगे ना, अट्रैक्ट तो करोगे नहीं, डिस्कर्ज ये नहीं हो सकता। इरिटेट, इरिटेट तो ऑब्वियसली इसका मतलब ही इरिटेट कर देना, अर्क भी तो इरिटेट ही कर रहा है ना, तो ये नहीं हो सकता। प्लीज, हाँ भी किसी को मतलब आ, खुशी देना, उसको कंफर्टेबल में रखना, तो प्लीज वो हो गया, तो ये आएगा इसका सही आंसर, अर्क का अपोजिट प्लीज। अगले पे चलते हैं। अगला है ग्रोटेस्क्यू। ग्रोटेस्क्यू का मतलब होता है विचित्र। ग्रोटेस्क्यू का मतलब होता है विचित्र। अब विचित्र आपको ढूंढना है यहाँ पर। फ्री तो एकदम आजाद होता है, ओड भी एक तरीके का विचित्र ही होता है, क्वीर, क्वीर का मतलब भी विचित्र ही होता है। तो आपके सामने चीख चीख के बोल रहे हैं भाई, मैं क्या आऊँगा, प्लेन, प्लेन आएगा यहाँ पर, बिल्कुल सीधा, ज़्यादा विचित्र नहीं, एकदम सीधा। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर ये हैं आपके सामने दोनों इडियम्स, और आपको यहाँ पर करना है क्या, इन दोनों को सॉल्व करना है। वीडियो पॉज करिए और इनको सॉल्व करने की कोशिश करिए। चलिए, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने कोशिश की होगी सॉल्व करने की। तो पहला इडियम है वो है to keep the wolf from the door, मतलब ये जो दूर रखना भेड़िए को, दूर रखना भेड़िए को किससे, दरवाजे से। तो भाई एक तरीके से यहाँ पर इसका मतलब है अवॉइड स्टार्वेशन, मतलब ये आएगा इसका मतलब भुखमरी से, तंगी हालत से दूर होना, ठीक है, उसको दूर रखना। तो इसका पहले का क्या आ गया, to keep the wolf from the, from the door, avoid starvation, इसका आंसर वन हो गया यहाँ पे। ओके, सेकंड है टीथिंग प्रॉब्लम। टीथिंग, देखिए टीथिंग का होता है दांत आना, और जब दांत आते हैं ना बड़ी प्रॉब्लम होती है, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो जब आ रहे हैं तो आपको यहाँ पर देखिए problem at the starting, problem at the start of a new project, यानी स्टार्ट में जब हम नया कोई काम किया तो उसमें प्रॉब्लम क्रिएट होना, क्योंकि टीथिंग प्रॉब्लम्स यानी जब दांत आ रहे होते हैं तो ऑब्वियसली स्टार्टिंग में आते हैं तो बहुत प्रॉब्लम होती है इन चीज़ों में, तो वही हो गया, उसी से रिलेटेड है ये जो problem at the start of a new project. Clear. अब आते हैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ में, वीडियो पॉज करिए, बस एक तरीके की सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, ग्रामर से ही रिलेटेड है। चलिए, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने ये करने की कोशिश की होगी, और कह रहा हूं वैसे वैसे कर रहे होगे, आपकी ही हेल्प होगी इससे। ओके, जो पहला क्वेश्चन, जो इलेवेंथ क्वेश्चन है, she did not like to have coffee nor I did. देखिए नोर हो गया, नीदर हो गया, जब यहाँ पर आ जाते हैं ना तो इनके बाद वर्ब आती है नोर did I, ध्यान रखना इसका। तो यहाँ पर नोर did I होगा यहाँ पे। क्लियर। आगे देखें तो Taj Mahal, Taj Mahal is a worth seeing monument in Agra. काफी इंपॉर्टेंट, बढ़िया बढ़िया मुझे एक क्वेश्चन लगा ये। देखिए वर्थ होता है एक एडजेक्टिव, सिंग होता है यहाँ पर जीरंड है ये, ठीक है, ये मैंने कॉन्सेप्ट कराया है आप लोगों को। ये जो वर्थ होता है ना ये हमेशा जीरंड को फॉलो करता है। क्लियर, ये वर्थ होता है हमेशा जीरंड को फॉलो करता है। अब जीरंड देखिए ए एन, अरे यार क्या हो गया, ए एन दा, ए एन दा, तीन आर्टिकल होते हैं, ठीक है। आर्टिकल आते हैं किसके लिए, आर्टिकल आते हैं नाउन के लिए, आर्टिकल आते हैं नाउन के लिए। और जो जीरंड होता है ना, अरे यार जो जीरंड होता है ना वो होता तो नाउन है लेकिन अपने लिए आर्टिकल नहीं लगवाता। जो जीरंड जो होता है ना वो होता तो आर्टिकल है लेकिन अपने आर्टिकल क्या, वो होता तो नाउन है, नाउन के तरीके से रिएक्ट करता है लेकिन वो अपने लिए आर्टिकल नहीं लगवाता। तो यहाँ पर एक चीज देखो जरा, ये वर्थ सिंग, वर्थ सिंग जो ये वर्थ होता है ना, ये तो है एक एडजेक्टिव, ये आएगा एक नाउन अपने लिए जीरंड के लिए, मतलब क्वालिटी बढ़ाने के लिए, सिंग की क्वालिटी बढ़ाने के लिए आएगा एक तरीके की।
तो इसको क्वालिफाई करने के लिए, क्वालिटी बढ़ाने के लिए, क्वालिफाई करने के लिए आए हुए। तो ये क्वालिफाई तो करने के लिए आए, नो डाउट, ओके, बिल्कुल सही है। लेकिन जो मॉन्यूमेंट है ये एक प्रॉपर नाउन है भैया, ये एक प्रॉपर नाउन है, मतलब टाइप जो होते हैं ना नाउन के प्रॉपर, उसमें उस वाला प्रॉपर नहीं बोल रहा हूं मैं, मैं है तो ये कॉमन हो गया, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि एक तरीके का पूर्ण रूप से ये एक नाउन है। अब ये जब नाउन है तो ऑब्वियसली जो ए है वो यहाँ पर इसके साथ आना चाहिए था, ठीक है, यानी मॉन्यूमेंट ए मॉन्यूमेंट होना चाहिए था। तो यहाँ पर देखिए ए मॉन्यूमेंट ये रहा, ए मॉन्यूमेंट, ए मॉन्यूमेंट यहाँ रहा, तो यहाँ पर तो ये करेंगे नहीं, वन ऑफ द वर्थ ये क्यों आएगा, तो दो रहते हैं हमारे सामने, ठीक है, a monument, a monument. To see its worthing कहां से हो गया, ये रहा ए मॉन्यूमेंट वर्थ सीइंग, तो ये जो है वर्थ सीइंग को मतलब ये जो मॉन्यूमेंट है वर्थ से पहले लेकर आ जाओ यहाँ पर, ये पहले लेकर आ गए, तो ये है चीज, इसको ध्यान रखना। देखिए इसमें काफी चीजों की समझ होनी चाहिए, ए एन दा की थोड़ी बहुत आपको ये पता होना चाहिए, जीरंड का भी आप लोगों को पता होना चाहिए, एडजेक्टिव का भी पता होना चाहिए। तो ये चीजें मैंने कराई हैं, जीरंड का भी मैं करवा चुका हूँ आप लोगों को, जाकर आप वीडियो चेक करेंगे तो आपको उसमें मिल जाएंगे। चलिए वीडियो पॉज करिए जल्दी से, ओके चलिए करते हैं इसको। अब यहाँ पर ये है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, क्लियर। अब यहाँ पर ये कह रहा है that which can not be corrected, एक कोई ऐसी चीज जिसको करेक्ट या जिसमें अमेंड या जिसमें सुधार नहीं किया जा सकता, कौन होती है, क्या होता है उसको। पहले सेंटेंस पहला वर्ड है, पहला है इम्प्रेग्नेबल। इम्प्रेग्नेबल का मतलब होता है अजय, अजय जिसको जीता नहीं जा सकता। इमोलेशन का, इमोलेशन का मतलब होता है बलिदान, इमोलेशन का मतलब होता है बलिदान। और इनकोरिजेबल का मतलब होता है जिसे ठीक नहीं किया जा सकता, ठीक नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता। तो ये जो चीजें होती है ना, इसी से आपको पता चल जाएगा कौन सा है, ये रहा थर्ड है। इनएलिजिबल का तो मतलब ऑब्वियसली आपको पता है, एलिजिबल ना होना, क्लियर। आगे देखिए, a person who is blamed for the wrong doing of others, मतलब दूसरों की गलतियों का शिकार होने वाला, दूसरों की गलतियों का शिकार होने वाला, कहते हैं ना बलि का बकरा, बलि का बकरा, ये देखिए बकरे से आप यहाँ गोट, ये रहा स्केप गोट, इससे पता चल जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा, 14 का फोर्थ, क्लियर। आओ जरा, अब आपको करना क्या है, यहाँ पर ये जो दो क्वेश्चंस दिए हुए हैं ना, मतलब 15 और 16, इसके अंदर आप लोगों को करेक्ट स्पेलिंग छांटनी है, मतलब इनकरेक्ट स्पेलिंग छांटनी है, कौन सी है। चलिए जो पहला 15 जो है उसके अंदर कंसीव बिल्कुल सही है, लेजर, लेजर, लेजर मतलब आलसी होता है। रेन, रेन का मतलब होता है शासन। नीज, ये रही, ये स्पेलिंग गलत है, स्पेलिंग क्या होनी थी, N I E C E, niece ये होनी थी। अगले में देखते हैं डिक्शनरी, यही सबसे ऊपर ही लिखी हुई है, O N D I D I C T I O N A R Y, ध्यान रखना एन ए आना था यहाँ पे, एन ओ लगा रखा है, बहुत इजी थी। नीज और डिक्शनरी तो काफ़ी इजी है।
आइए जरा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है पी क्यू आर एस, मतलब एक तरीके से जंबल वर्ड्स, मतलब इसको कहें कि ऊपर नीचे कर रखे हैं सेंटेंसेस को, हमें एक ऑर्डर में जचाना है इनको। तो 17 के तो पी क्या पी क्यू आर एस यहाँ पर है और 18 के पी क्यू आर एस यहाँ पर है। मैं काफ़ी कंजूसी मैंने कर दी है क्योंकि मेरे पास कमी थी पेज की, तो मैंने यहीं कंजूसी कर दी, तो इसके लिए यहाँ लिख दी। तो जरा एक बार करने की कोशिश करिए आप अपनी तरफ से। ओके, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने करने की कोशिश की होगी। ये जो होते हैं ना पी क्यू आर एस, ये बहुत रेयर ऐसा होता है कि काफ़ी कहते हैं कि ट्रिक होती है, ऐसा मुझे नहीं लगता। हाँ, थोड़े बहुत हेल्प कर देती है ट्रिक, लेकिन आपका ये जो कॉन्सेप्ट, आपको क्लियरिटी चाहिए ना, आपको कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी चाहिए तो आप लोगों को अपनी रीडिंग, रीडिंग सुधारनी होगी, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं ना वो रीडिंग से, समझ से होती हैं। जरा पहला सेंटेंस देखो, फिर भी छोटी मोटी जो ट्रिक है वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं। जो 17 जो है उसको देखिए, 17 में P Q R, P Q R S दे रखे हैं, तो, तो छोटी मोटी ट्रिक क्या है देखिए, पी क्यू आर एस में आपको सामने जो ऑप्शन दिए ना पी पी क्यू क्यू, तो आपको पता चल गया या तो पी वाला आएगा या तो क्यू वाला आएगा। आपको आर एस तो स्टार्टिंग में लगाना ही नहीं है। एक तो ये चीज दिक्कत होगी, सबसे पहले तो यही देख लो, आपको थोड़ी बहुत हेल्प यहीं से मिल जाएगी कि आपको ये पता चला या तो पी आएगा या तो क्यू आएगा। जरा आओ जरा, पहले हम ले लेते हैं ये वाला या फिर क्यू वाले, दोनों क्यू वाले ले लेते हैं, तो दोनों क्यू वाले देख लेते हैं, पहले लास्ट से चल लेते हैं। पहला है one dull dark day in autumn, मतलब एक दिन, मतलब एक बड़ा ही जहां पर दिन नहीं, मतलब उसमें सूरज नहीं निकला हुआ था, अंधेरा छाया हुआ था दिन के अंदर ही, ऑटम के ऑटम का सीजन जो चल रहा था। One one dull dark day in autumn I was I was travelling on horse back through a dreary stretch of countryside, मतलब एक सुनसान इलाके से मैं जा रहा था, एक सुनसान इलाके से मैं जा रहा था। अरे यार इसको क्या हो रहा है, सुनसान इलाके से मैं जा रहा था, मतलब कंट्री साइड, एक ग्रामीण क्षेत्र से, कंट्री साइड का मतलब एक ग्रामीण से पिछला इलाका भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक ये कह रहा है कि एक बड़े ही अजीब से दिन या फिर एक डल सा दिन था ऑटम के टाइम में, ऑटम के सीजन में। तो उस वक्त मैं ट्रैवलिंग कर रहा था, मैं अपने घोड़े के ऊपर जा रहा था, मैं एक सुनसान इलाके से होकर एक ग्रामीण क्षेत्र में से। तो पहली लाइन तो ये होगी, काफ़ी जच रही है, काफ़ी सेंस दे रहा है यहाँ पे। अगर मैं पी क्यू की पी पी की बात करूँ तो देखिए, it had been umpteen years since we had seen each other. Umpteen का मतलब होता है काफी साल, मतलब it had been, it had been umpteen years, काफी साल काफी साल बीत गए, कब से, जब we had seen each other, जब हमने एक दूसरे को देखा था। यहाँ पर बात ईच अदर से पता चल रही है कि दो लोगों की बात हो रही है, ठीक है, जब हमने एक दूसरे को देखा था। तो एक तो ये बात काफी साल बीत गए आ, हमें जब जब हमने एक दूसरे को देखा था। एक आपको एक बात यहाँ से पता चली है, इस सेंटेंस का मतलब है एक दिन आ, बड़े ही अजीब दिन, जो मतलब कि सूरज नहीं निकला हुआ था, अंधेरा सा छाया हुआ था, डल सा दिन था, ऑटम का सीजन था। I was travelling, मैं ट्रैवल कर रहा था घोड़े के ऊपर एक सुनसान इलाके से, एक ग्रामीण क्षेत्र में से। क्लियर यहाँ पे, तो ये तो आप दोनों को मैंने मीनिंग बता दिया। अच्छा, यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर कह रहा है आर, आर कह रहा है कि this was the house of Roderick Usher who had been my childhood pal. कह रहा है कि ये जो घर है, ये जो घर है वो रोड्रिक, वो रोड्रिक उशर का है, who had been my child, childhood pal, जो मेरा बचपन का दोस्त रहा है, जो मेरा बचपन का दोस्त रहा है। ठीक है, इस सेंटेंस का मीनिंग तो ये हो गया। अगला सेंटेंस है एट नाइट फॉल, रात के समय। एट नाइट फॉल का मतलब होता है रात के समय। I came in sight of a house of Usher, मैं एक घर के आगे आया जो घर था उशर का। देखिए अब मुझे एक बात बताओ, इसने यहाँ पर इंट्रोडक्शन अगर पहले दे दिया ये घर था उशर का, तो बाद में क्यों बोलेगा उशर का घर था? ऑब्वियसली मैं एक घर के सामने आया जो घर था उशर का। तो यहाँ पर एक चीज पता नहीं चल रही, वन, तो यानी क्यू आर से तो क्यू आर वाला तो होगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ ये कह रहा है कि एक दिन, एक दिन मैं जा रहा था अपने घोड़े पर सवार होकर एक सुनसान इलाके से, तो उस वक्त रात होगी, रात के समय I came in sight of the, I came in sight of the house, मुझे एक घर दिखा, मुझे एक घर दिखा जो घर किसका था, उशर का था। अब अगर मैं इसके बाद ये बात बोलूं this was the house of Roderick Usher, ये जो घर था वो रोड्रिक उशर का था, who had been my childhood pal, जो मेरा बचपन का दोस्त रहा है। और अब यहां पर अगर इसके बाद ये लाइन आई, it had been umpteen years, इस काफी साल बीत गए, काफी साल बीत गए हमने एक दूसरे को देखे हुए, तो काफी सेंस इसका बन रहा है किसका, क्यू एस आर पी का, क्यू एस आर पी का। अब अगर मैं ये कहूं काफी साल बीत गए, यहां पर देखिए पी पे काफी साल बीत गए हमें एक दूसरे को देखे हुए, एक दिन मैं घोड़े से जा रहा था एक सुनसान इलाके से, ये, ये थोड़ा ना मीनिंग, इसका मीनिंग तो ये होगा ही नहीं। वही पी, पी एस में, पी एस में पी, पी का मतलब क्या आता है, ये वही जो मैंने आप लोगों को बताया कि काफी साल बीत गए हमें एक दूसरे को देखे हुए, एक दिन रात के समय, एट नाइट फॉल, रात के समय आई केम इन, भाई एकदम से रात का समय कहाँ से आ गया है, तो भाई तुम यहाँ से जा रहे थे, यहाँ से तो सेंस बनता है कि तुम उस दिन से जा रहे थे तुम और तुम्हें उस वक्त क्या होगी, रात हो गई, तो ये एक सेंस बन रहा है। तो इसका आंसर होगा third, Q S R P. Clear. आओ जरा इस पे आते हैं 18 के ऊपर। 18 वाला भी आप लोगों को एक बार उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने ट्राई करने की कोशिश की होगी। चला आओ जरा, तो यहाँ पर आप लोगों को हेल्प तो इसी से मिल जाएगी। क्या होना है, या तो एस एस आएगा या तो यो क्या आएगा, क्यू क्यू आएगा। क्लियर। तो एक बार जरा इन दोनों को देख लेते हैं, क्यू से देख लेते हैं। देखिए एक कॉमन गेम, एक कॉमन, एक कॉमन जर्मन प्रैक्टिस, एक जर्मन के अंदर एक प्रैक्टिस, एक प्रथा होती है Poland, in occupied Poland, Poland के अंदर जो थी वो क्या थी, was to round up. Round up का मतलब होता है घेरा बना लेना। घेरा बनाना मतलब कुछ लोग इकट्ठे होते हैं और वो घेरा बना लेते हैं। किसका घेरा बना लेते हैं, कोई जो सिविलियन जा रहे हो, जैसे कोई आदमी जा रहा है तो उसके चारों ओर आकर ऐसे उन्होंने घेरा बना लिया, तंग करने वाले एक तरीके का गेम कहा जाता है इसको, ठीक है। एक प्रथा चला करती थी on the street of Polish cities, in cities के अंदर एक ऐसी स्ट्रीट वो चलती थी। तो क्यू एस का तो मतलब एस का, अब ये एस जो है वो द टर्म इपांका, इपांका एक जर्मन वर्ड है, द टर्म इपांका कैरिड सार्डो, सार्डोनिक, सार्डोनिक यानी घटिया, एक बेकार कॉनोटेशन अर्थ है, एक कॉनोटेशन अर्थ है, नीच मतलब इससे घृणा होती है, एक ऐसा, ऐसा है ये जो घृणा का अर्थ रखता है। From the words earlier use for the child, children's game known in English as tag. जो इस इपांका जो यूज किया जाता है वो एक तरीके से पुराने टाइम में जो बच्चे गेम खेला करते थे इंग्लिश में उसे टैग कहते हैं, ठीक है, टैग कहते हैं। तो काफी सेंस अगर ये बने तो बने तो ये बन रहा है कि एक कॉमन जर्मन प्रैक्टिस, मतलब जर्मन एक, जर्मन के अंदर एक प्रैक्टिस हुआ करती है या फिर एक प्रथा होती है। उस प्रथा के अंदर क्या होता है, कुछ लोग जो हैं सिविलियन को घेर लेते हैं, घेर लेते हैं। अब घेर लेते हैं, अब यहाँ पर इस, इस चीज को क्या कहते हैं, इम्पांका कहते हैं, जो जिसका एक बहुत ही खराब मीनिंग है, खराब अर्थ है। और ये जो वर्ड है वो बच्चों की गेम से लिया गया है जिसको इंग्लिश में हम टैग कहते हैं। तो काफी मीनिंग इसका बन रहा है क्यू एस का, क्यू एस का, ठीक है। तो एक तरीके से देखा जाए तो क्यू एस पी आर यही जच रहा है हमारे सामने। अब आगे देखें तो इसका आगे का मीनिंग ये बनता है, ठीक है, क्यू एस पी पे चलते हैं। अकॉर्डिंग टू वेरियस एस्टिमेट, मतलब काफी अध्ययन से, एस्टिमेट से पता चला है, between 1942 to 1944, between 1944 and 42 and 1944 there were approximately 400 victims, कि लगभग 400 विक्टिम्स मतलब इस, इस गेम का शिकार हुए, ऑफ दिस प्रैक्टिस, इस प्रैक्टिस का शिकार हुए, डेली डेली हुए, इन वॉरसॉ अलोन, मतलब एक शहर के अंदर, with number on some days reaching several thousand. और कुछ दिन तो ऐसा हुआ कि कुछ एक ही दिन के अंदर ये जो नंबर है वो काफ़ी बढ़ भी गया, काफ़ी हज़ारों में भी चला गया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल के तौर पे ही देखा गया, और 19 सितंबर, 19 सितंबर 1942 close to 3000 men and women were transported by train to Germany, by train to Germany. They had been caught in massive roundups all over Warsaw the previous two days. मतलब एक तरीके से देखा जाए तो ये 19 सितंबर की बात है, 1942 में लगभग 3000 जो औरत और आदमी जो थे वो ट्रांसपोर्ट मतलब एक तरीके से ट्रेन से जा रहे थे जर्मनी में, तो वहाँ पर भी इन बड़ी संख्या को राउंड अप घेर लिया गया था इस प्रैक्टिस के दौरान, ठीक है। तो ये चीज़ होगी, तो आपके सामने काफ़ी एक सेंसिबल मीनिंग यह बन रहा है क्यू एस पी आर। तो ये जो चीज़ें होती ना वो आपको रीडिंग से, जितना आप रीडिंग करेंगे ना तो आपके लिए उतना ही आसान, आसानी रहेगी इन तरीके को करने की। साथ ही साथ जो आपको फिल इन द ब्लैंक्स या फिलर्स कहते हैं ना, वो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो ये दोनों हैं, एक तो 19 और 20 जो है ये है आपके सामने एक्टिव पैसिव, और ये जो है डायरेक्ट इनडायरेक्ट, ठीक है। तो वॉइस वाला है और एक है नरेशन के लिए। तो आप जरा एक बार अपने आप से ट्राई करके देखिए।
ओके, जो नाइनटीन्थ क्वेश्चन है वो कहते हैं an elephant may be helped even by an ant. देखिए ये जो चीज़ होती है ना, एक्टिव या पैसिव वॉइस या नरेशन, ये इतनी इजी चीज़ है। आपको अगर कॉन्सेप्ट भी नहीं आता ना, आपको बिल्कुल प्रॉपर ये जो चीज़ें होती है ना वो छोटी मोटे कॉन्सेप्ट से भी हो जाता है, आपको एलिमिनेट करना आना चाहिए। ये टाइम सेविंग चीज़ें होती हैं। देखिए an elephant may be helped, passive लिखा हुआ है, ये कैसे पता चला सर? देखिए पैसिव की पहचान होती है वर्ब की बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है, ध्यान रखना। बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, बी की form is, am, are, was, were, been, being, ठीक है, ये वाली चलती है। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, मैं बहुत बार ये चीज़ें लिखता हूँ, ठीक है, is, M, R, ठीक है, is, am, are, was, were, was, were, been और बीइंग, ये आठ ऐसी चीजें होती हैं, आठ फॉर्म ऐसी होती हैं। अगर इनके बाद आपको क्या मिले, वर्ब की थर्ड फॉर्म मिले, तो समझना कि वो पैसिव है। यहाँ पर कहें, ये देखिए ये बी की फॉर्म तो खुद भी तो बी होती है ना, खुद भी बी होती है। ये लिख, मैं लिख देता हूँ कहीं कहीं कि सर भाई तो आपने लिखा ही नहीं। देखिए बी भी होता है, बी, और यहाँ पर लिखा है हेल्प्ड, तो ये बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म है, तो यानी ऑब्वियसली पैसिव है, तो हम इसका एक्टिव ढूंढना है। अब जरा देखिए एक्टिव से पैसिव जाते समय तो मैंने एक समझाई भी हुई है, ये एक क्लास भी ली हुई है, लगभग आधे घंटे की क्लास है, तो आप जाके देखिए आपको मिलेगा वहाँ पे। तो मैंने आपको बताया हुआ है कि एक्टिव से पैसिव जाते समय सेंटेंस का मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए, ना ही उसके अंदर टेंस भी चेंज होना चाहिए। जरा एक चीज़ यहाँ पर देखो, अगर यहाँ पर एक चीज गई होगी तो आप बड़ी आसानी से समझ जाओगे। एन एलिफेंट लिखा हुआ है, एन एलिफेंट लिखा हुआ है, जरा ये दो सेंटेंस देखना जरा, ए एलिफेंट ए एलिफेंट, काटो यार, ये कटता ही यही कटता है। अगला जो मीनिंग है देखिए इसमें यूज क्या हुआ है, मे यूज हुआ है, तो ये रहा मे, ओ टू कहाँ से आएगा, ये कट गया। तो बड़ा ईजी चीज है, आपको मीनिंग चेंज नहीं करना, आपको जो चीजें रखी हुई हैं उसी का करना था आपको, तो बिल्कुल इजी है, टाइम सेविंग चीज है। इसको तो आप एलिमिनेट करिए, एलिमिनेट के थ्रू समझिए इनको। अगला सेंटेंस देखो, नरेशन, नरेशन का ही है, please don't cry, please don't cry he said, उसने कहा, he said to, he said to, कहां से ही सेड टू है, कहां से ही टोल्ड, अरे कहां से टोल्ड आ जाएगा, ही बैग्ड, कैसे पता चला सर, अरे प्लीज लिखा हुआ है यार, प्लीज लिखा हुआ है, ही बैग्ड, अरे बैग्ड लिखा है, I should, नहीं ये गलत है, I should, Y, तो सेकंड आएगा इसका आंसर, तो ट्वेंटी का आंसर हो जाएगा he begged me not to cry. तो ये हो गया आपके सामने बीस क्वेश्चन विद डिटेल। डिटेल से मैं आप लोगों को चीजें करवा रहा हूं कि आप लोगों को पता चले कि क्यों क्या हो रहा है वहां पे, एक एक्सप्लेनेशन आप लोगों को मिल जाए। अब यहाँ देखिए फिल इन द ब्लैंक्स है, और ये फिर से वही चीज़ है, फिलर्स कह लो इनको, कुछ भी कह सकते हैं आप। तो ये वाली चीज़ है, कभी कभी यहाँ पे पैराग्राफ भी दे देते हैं, जिससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, कॉम्प्रिहेंशन कहते हैं उसको, ठीक है। कॉम्प्रिहेंशन का मतलब होता है समझ, आपको इंग्लिश की कितनी समझ है, ऑब्वियसली वो समझ देखते हैं। उसके अंदर थोड़े बहुत ही ट्रिक काम करती हैं, जितनी आप समझ पाएंगे इंग्लिश को, जितना आप रीड कर रहे हैं, वो जितना आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं या फिर कुछ भी चीज़ें कर रहे हैं, वो आप लोगों की हेल्प कर देता है वहाँ पे। क्लियर? तो थोड़ा बहुत आपको रीडिंग करनी होगी ये चीज़ें समझने के लिए, कोई इतना नहीं है आप लोगों को बहुत कुछ पढ़ना है। रीडिंग सुधारिए आप, जब रीडिंग को समझेंगे, इंग्लिश को समझने लग जाएंगे, चीज़ें समझ में आ जाएंगी। देखिए पहला सेंटेंस देखिए, the the dash of lectures, the dash of lectures could be enhanced by introducing the lecture with a brief review of the work। ठीक है, वर्क के बाद भी डैश लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि कुछ ऐसा हमें रखना है यहाँ पे जो लेक्चर का, लेक्चर को हम इनहेंस करना चाहते हैं, कुछ इंट्रोड्यूस करके, कुछ इंट्रोड्यूस करके इंट्रोड्यूसिंग द लेक्चर, एक ब्रीफ रिव्यू कर दें, एक ब्रीफ रिव्यू कर दें एक वर्क के, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि हमें आ, क्या बढ़ाना है, हमें क्या बढ़ाना है, कंडीशन बढ़ानी है। अरे कोई गाड़ी तोड़ना जिसकी कंडीशन बढ़ाओगे, लेक्चर्स की बात हो रही है, ठीक है। एफिशिएंसी बढ़ाओगे या इंटरेस्ट बढ़ाओगे, इफेक्टिवनेस बढ़ाओगे। इफेक्टिवनेस, इफेक्टिवनेस का होता है प्रभावशाली। देखो अगर आप प्रभाव बढ़ाना चाहते हो, ठीक है, अब अगर प्रभाव बढ़ाना चाहते हो किसका, लेक्चर्स का, तो द इफेक्टिवनेस, द इफेक्टिवनेस, ये मीनिंग जो है वो काफी बढ़िया है यहाँ पर। The effectiveness of lectures could be enhanced by introducing the lecture with a brief review of the work. मतलब इफेक्टिवनेस हम बढ़ा सकते हैं लेक्चर का, कैसे, इंट्रोड्यूस करेंगे, इंट्रोड्यूस करेंगे lecture with a brief review, एक ब्रीफ रिव्यू करेंगे हम ऑफ द वर्क, वो जो वर्क होने वाला है। अब यहाँ पर है with the, with the review of the work dash, dash यहाँ पर आ गया, dash it should be indicated, it should be ये रहा, it should be indicated, uh, it should, it should also be indicated how the days, it should also be indicated how the days lecture dash into the course pattern। ठीक है, यहाँ पर ये कह रहा है, यहाँ पर आपने क्या कर दिया, effectiveness, the effectiveness of lectures could be enhanced by, मतलब लेक्चर का जो इफेक्टिवनेस है वो इनहेंस किया जा सकता है किससे, by introducing the lecture with a brief review. एक ब्रीफ रिव्यू दे दें हम वर्क का, कब दे दें, देखिए आप लेक्चर शुरू करने वाले हैं, आप सपोज करिए आप लेक्चर शुरू करने वाले हैं, आप अगर कहीं पर लेक्चर शुरू करेंगे तो आप जाकर अगर जो ऑडियंस बैठी है तो आप ऑडियंस को अगर ये बता दें कि हमारा जो ये लेक्चर है वो एक तरीके से आज की जो सूखा पड़ रहा है भारत में उसके ऊपर होने वाला है, या फिर हम उसके इसके अंदर ये चीज़ें बात करेंगे, या फिर हमारा जो लेक्चर है जो हमारे देश में बेरोजगारी है उसके ऊपर होने वाला है, बेरोजगारी, बेरोजगारी, अच्छा अरे क्या हो रहा है, बेरोजगारी, अच्छा बेरोजगारी है उसके ऊपर होने वाला है और हम इसके अंदर ये ये डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जो चीज़ है वो एक तरीके से ब्रीफ दे देते हैं कि हम ये ये चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो ये हो गया आपका। तो आपको ब्रीफ करना है वहां पे। अब वो ब्रीफ कब करोगे, लेक्चर शुरू कर दोगे तब करोगे या लेक्चर शुरू करने से पहले कर दोगे? ऑब्वियसली लेक्चर शुरू करने से पहले। तो असेंडिंग, प्रीसीडिंग, रिसाइटिंग, सक्सीडिंग, असेंडिंग कोई ऑर्डर तोड़ना चाह रहे हो, प्रीसीडिंग ये रहा आपके सामने, रिसाइटिंग नहीं होता, ठीक है, सक्सीडिंग नहीं होता, तो इसका आंसर आना था सेकंड, यहाँ सेकंड आना था, ठीक है। अब यहाँ पर क्या आना था, यहाँ पर इफेक्टिवनेस, यहाँ पर भी सेकंड आना है, तो यहाँ पर दो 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 मैंने लिख दिए हैं, क्लियर। अब आते हैं अगला, इट शुड, ध्यान रखना है इसमें आगे क्या बोल रहा है, दो चीजें होगी, the effectiveness of lecture, the effectiveness of lectures could be enhanced, बढ़ाया जा सकता है by introducing the lecture with a brief review of the work uh, preceding. It should be, it should also be indicated how the day's lecture, how the day's lectures dash into the course pattern. क्या है आपके सामने ऑप्शन ये रहे, एड्स, फिट्स, गेट्स, लेट्स। भैया क्या हो मुझे बताओ, आपने इफेक्टिवनेस बढ़ाना है लेक्चर का, कैसे बढ़ाओगे आप? पहले कुछ चीज़ें बता दोगे हमारा लेक्चर किसके बारे में होने वाला है, वो जो चीज़ आप बताओगे वो आपके उस कोर्स पैटर्न में फिट बैठे, आपको इंडिकेट कर रहे हैं कि ये ये चीज़ें हम करने वाले हैं, तो फिट बैठेगा वो, दैट फिट्स, मतलब कि कहाँ गया रे, fits. It should also be indicated, ये जो चीज जो आप करोगे वो ये बताता है how the day's lecture fits into the course pattern. आज जो कोर्स आप किया है, जो पैटर्न करने वाले हैं, जो कोर्स होने वाला है, उसके अंदर ये जो लेक्चर है वो कहां पर बैठने वाला है, फिट बैठने वाला है। क्लियर। अच्छा, a lecture should dash be presented in one unbroken discourse. मतलब अनब्रोकन डिस्कोर्स का मतलब होता है जहां जनता बोलती नहीं है, जहां एक ही इंसान बोल रहा होता है, तो वहां पर क्या होती है, वहां पर एक तरीके से अगर इंटरेस्टिंग होता है ना लेक्चर तो तो अलग बात होती है, तब तो जनता सुन लेती है, तब तो जनता सुन लेती है। लेकिन अगर वो इंटरेस्टिंग नहीं है, इंटरेस्टिंग नहीं है तो आप लगातार बोले जा रहे हो तो जनता जो सुन रही है वो क्या होगी, वो बोर होने लग जाएगी। तो ये क्या कह रहा है, a lecture should, a lecture should dash be presented in unbroken discourse. तो क्या होता है कि सेल्डम लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है, सेल्डम, कंटिन्यूअसली, ऑफन, रैंडमली का मतलब होता है वो उसको लगातार ही रिप्रेजेंट करना। अरे हमें बहुत कम रिप्रेजेंट करना है ऐसा जो अनब्रोकन डिस्कोर्स हो, वहां पर मतलब कि ऐसी जनता ना, मतलब कि जहां पर हम ही बोल रहे हों या फिर सामने वाले को हमने बोलने का मौका ही ना दे रहे हो, अगर हम ही बोलते चलेंगे तो इससे बोरियत बढ़ जाएगी वहां पर। तो lecture should seldom be presented in one unbroken discourse, मतलब ना के बराबर ही वहां पर उसे रिप्रेजेंट होना चाहिए। Seldom is the most important uncertainty आ जाती है यहाँ पर, अनसर्टनली बहुत लेस आती है यहाँ पर प्रोबेबिलिटी, ना के बराबर आती है कि वहां पर हमें चीज मतलब उस लेक्चर को रिप्रेजेंट करना चाहिए ना के बराबर, ठीक है। अनलेस एक्सेप्शनली इंटरेस्टिंग, अगर इंटरेस्टिंग होता है तो चल जाता है, लेकिन अगर वो इंटरेस्टिंग ना हो, ए लॉन्ग लेक्चर स्ट्रेन्स तनाव पैदा कर देते हैं, ए लॉन्ग लेक्चर स्ट्रेन्स तनाव पैदा कर देते हैं। स्ट्रेन्स किसमें तनाव पैदा कर देते हैं, ये रहा आपके सामने, अथॉरिटी के अंदर तनाव पैदा कर देते हैं, कैपेसिटी यानी एबिलिटी के अंदर, या कंफर्टेबिलिटी के अंदर, या रीजनेबिलिटी के अंदर। देखिए कंफर्टेबिलिटी और रीजनेबिलिटी ये क्वालिटी बढ़ाने के लिए आते हैं, ठीक है, क्वालिटी बढ़ाते हैं यहाँ पर। आओ जरा यहाँ पर देखते हैं, अगर मैं मानूं, ये कहूं कि वो लेक्चर अगर इंटरेस्टिंग नहीं है, तो वो लेक्चर अगर इंटरेस्टिंग नहीं है, वो स्ट्रेन्स, वो तनाव पैदा कर देगा, खिंचाव पैदा कर देगा। किसके अंदर? अथॉरिटी के अंदर खिंचाव पैदा कर देगा, या एबिलिटी के अंदर, या कैपेसिटी, एबिलिटी के अंदर या कैपेसिटी के अंदर तनाव पैदा कर देगा। ऑफ कंसंट्रेटेड लिसनिंग, जो हम लिसनिंग मतलब हम सुन रहे हैं बड़े ध्यान से, वो हमारे सामने अगर बोरियत बड़ा लेक्चर है तो हमारी जो ध्यान है वो भटकने लगेगा। कोजिंग इंटरमिटेंट, मतलब रुक रुक कर हम wandering of attention and lose the continuity in thought. हम क्या करेंगे, हमारा जो ध्यान है वो रुक रुक कर आएगा, जिससे हम सोच ही नहीं पाएंगे क्या होगा, हमारा जो कंसंट्रेशन है वो कम हो जाएगा अगर ऐसा हुआ तो, ऐसा लेक्चर हुआ तो। तो ये क्या कर रहा है, किसके ऊपर प्रभाव डालेगा, हमारे लिसनिंग के ऊपर प्रभाव डालेगा, हमारी उस लिसनिंग की एबिलिटी के ऊपर प्रभाव डालेगा, हमारे ध्यान देने की एबिलिटी के ऊपर ध्यान डालेगा। एक तरीके से यहाँ पर रिक्वायरमेंट है एबिलिटी की, एबिलिटी को दर्शाने वाली चीज हमें चाहिए यहाँ पे। तो एबिलिटी को दर्शाने के लिए तो अथॉरिटी तो दर्शाएगी नहीं, ये क्वालिटी बढ़ाते हैं, और ये एक तरीके का कैपेसिटी, तो कैपेसिटी आना था यहाँ पे, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये था आज के हमारे सामने 25 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन जो 2017 का CGL का CGL का हुआ था, प्री का है ये, फर्स्ट शिफ्ट का जो पेपर था उसके अंदर ऑब्वियसली आपको पता ही है प्री का, क्योंकि 25 क्वेश्चन है, तो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है। तो ऐसे ही धीरे धीरे हम सारे क्वेश्चंस करते चलेंगे। और इस वीडियो से रिलेटेड आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम लिंक मिल जाएगा, किसके कहाँ पर मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का। टेलीग्राम का लिंक जाकर आप उस पर क्लिक करिए, ज्वाइन करिए टेलीग्राम चैनल को, तो वहाँ पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। और मैं अभी English Grammar से रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करवा भी रहा हूँ, तो जाकर आप उनको भी देखिए। और आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, बिकॉज आप अगर आपको ये हेल्पफुल लग रही है तो मुझे लगता है कि जो मैं काम कर रहा हूँ वो सही है। वो मुझे कैसे पता चलेगा? वो मुझे पता चलेगा जब आप इसमें लाइक करेंगे, लाइक, अरे यार ये लाइक ही नहीं लिखा जा रहा है, लाइक करेंगे, लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे चैनल, तो मुझे लगेगा कि यार सामने वाले के कहीं ना कहीं ये यूज़ हो रही है, उसका, उसकी समझ बढ़ रही है इससे। क्लियर? तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.